हेलो फ्रेंड्स, मैं Jitendra Sharma GS for competition में आपका स्वागत करता हूं। और आज का हमारा सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, म्यांमार ने भारत को 22 आतंकवादी सौंपे। ये करंट अफेयर्स का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है जो न्यूज़पेपर और सोशल मीडिया पर अभी बहुत ज़्यादा चर्चे में है। चलिए समझते हैं कि आखिर ये टॉपिक है क्या। अगर फ्रेंड्स अगर हम म्यांमार की बात करें तो म्यांमार ने भारत को 22 आतंकवादी सौंपे हैं। ये आतंकी असम और मणिपुर में सक्रिय छह अलग-अलग संगठनों के सदस्य हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण, यानी अगर बात करें तो ये आतंकवादी जो हैं असम और मणिपुर में सक्रिय छह अलग-अलग संगठनों के सदस्य हैं। इनमें यू एन एल एफ, एन डी एफ बी के कमांडर शामिल हैं। यानी अगर बात करें तो इन आतंकियों में सबसे बड़ा नाम राजन डिमरी का है, जिसे भारत को प्रत्यार्पित किया गया है। इन आतंकवादियों का प्रभाव पूर्वोत्तर क्षेत्र में सबसे अधिक था, अतः सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये सबसे महत्वपूर्ण है। अगर हम बात करें तो इस अभियान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल ने बाहरी खुफिया एजेंसी और म्यांमार के अधिकारियों के बीच समन्वय करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अतः अजित डोभाल जी का इन 22 आतंकियों के प्रत्यार्पण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा। सरकारी सूत्रों की माने तो इस पूरे ऑपरेशन का समन्वय बाहरी खुफिया एजेंसी और म्यांमार सरकार के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं। अगर हम आगे बढ़ें तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, पहले इन आतंकवादियों को मणिपुर की राजधानी इम्फाल में लाया गया था, फिर यहां से गुवाहाटी लाया गया है। आतंकियों का यह प्रत्यार्पण भारत म्यांमार, नोट कर लीजिए, भारत म्यांमार के बीच कूटनीतिक संबंधों को नया आयाम देगा। वहीं पूर्वोत्तर क्षेत्र में सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये प्रत्यार्पण सबसे महत्वपूर्ण माना जा रहा है। यही कारण है कि करंट अफेयर्स में ये राइट now सबसे महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय न्यूज के रूप में उभरा है। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you and take care.